तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung के मोबाइल के अंदर जो आपको वहाँ पर एक गैजर के लिए एक आपको एक मॉडिफिकेशन करने के लिए एक ऐप मिलता है जिसका नाम है One Hand Operation. अगर आपको पता नहीं कि One Hand Operation app क्या होता है, उसके लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है जिसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा। दोस्तों आज मैं बताने वाला हूँ उस ऐप के अंदर एक नया अपडेट आया और नए फीचर को वहाँ पर जोड़ दिया गया और कुछ नए बग्स को फिक्स किया गया है। दोस्तों ये नए फीचर क्या हैं, कैसे इसको यूज़ करेंगे, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये आप समझ पाएंगे। दोस्तों चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या होगा, इसको अपडेट कर लेना है इस ऐप को, One Hand Operation को, जिसमें लेटेस्ट अपडेट है। इसके लिए आपको चाहे अपने गैलेक्सी स्टोर में जा सकते हैं या आप अपने प्ले स्टोर में जाके भी इसको अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट अभी आया, आप यहाँ पर देखेंगे तो ये नीचे आपको दिख भी जाएगा अपडेट कब आया, नवंबर तीन नवंबर को यहाँ पर अपडेट आया है और यहाँ पर ये नए फीचर्स को जोड़ा गया है, ऐड कर दिया है एनएफसी और do not disturb को क्विक टूल्स के अंदर, और वहाँ पर आप रोटेट कर पाएंगे अपने स्क्रीन को राइट और लेफ्ट, वो भी गैजर्स के थ्रू, और कुछ फिक्स बग्स, बग को फिक्स किया गया है। और one, one U I four point zero अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर आप वॉलपेपर की थीम को भी एडजस्ट कर पाएंगे और enable system back gesture when handle is hidden by app, app extension के अंदर आप वहाँ पर सिस्टम के गेजर को भी इफेक्ट या यूज़ कर पाएंगे। तो ये सारे बताने वाला हूँ सब चीज़ों को कैसे यूज़ करेंगे और कहाँ ये मिलने वाला है। तो सबसे पहले आपको उसको कर लेना है अपडेट। अपडेट करने के बाद जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे, अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, इस ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो सबसे पहला जो अपडेट था, यहाँ पर जो फीचर था उसके अंदर ये था कि आप क्विक टूल के अंदर N F C and do not disturb को ऐड कर सकते हैं, जो कि पहले नहीं आता था। तो उसके लिए आपको किसी भी आपको इसमें चले जाना है। यहाँ पर आपको किसी भी अगर आपने क्विक टूल को ऐड कर रखा है, लाइक नीचे आ गया हूँ मैंने यहाँ पर, और यहाँ पर नीचे आपको क्विक टूल का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही मैं यहाँ पर क्विक टूल के अंदर सेटिंग पे जाऊँगा, यहाँ पर ऐड पे जाऊँगा, तो अब यहाँ पर आप देखेंगे आपको नया ऑप्शन मिल रहा है एन एफ सी और do not disturb, जो कि पहले नहीं आता था, अब यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। आप यहाँ पर इसको भी ऐड कर पाएंगे। लाइक मैंने यहाँ पर इसको ऐड करा, बैक करा और मैंने यहाँ पर क्विक टूल को चूज़ कर लिया। क्विक टूल को मैंने यहाँ पर नीचे की तरफ स्वैप करूँगा तो मैंने कर लिया है और यहाँ पर आप देखेंगे आपको do not disturb का ऑप्शन मिल रहा है। आप यहीं से इनेबल और डिसेबल उसको कर पाएंगे। तो सबसे पहला अपडेट ये था, ये सबसे पहला फीचर ये था। उसके बाद दोस्तों सेकंड दिया गया है वहाँ पर कि देखेंगे आप यहाँ पर सेकंड अपडेट दिया गया है चेंज स्क्रीन रोटेशन, लेफ्ट और राइट आप रोटेट कर पाएंगे, वो भी गेजर के थ्रू। तो उसके लिए मैं बता दूं, उसके लिए मैं यहाँ पर वापस आ गया हूँ One Hand Operation पे। यहाँ पर आने के बाद मैंने यहाँ पर जैसे राइट हैंडल वाला है, मैंने यहाँ पर ये नीचे वाले एरो पे मैंने यहाँ पर आप देखेंगे आपको नया ऑप्शन मिल रहा है रोटेट राइट और रोटेट लेफ्ट और ऑटो रोटेशन का, जो कि पहले ऑप्शन नहीं आते थे, अब ये ऑप्शन आपको यहाँ पर दे दिया गया है। मतलब कि अगर आप चाहते हैं आपकी स्क्रीन रोटेट हो जाए राइट की हैंड की तरफ, जैसे मैंने यहाँ पर इस तरफ से मैं इसको रोटेट करूँगा, देखेंगे आप यहाँ पर रोटेट हो चुकी है स्क्रीन, जो कि ये पहले ऑप्शन नहीं आता था। अब आप इजीली इसको रोटेट कर पाएंगे बाय गैजर्स के थ्रू, और मोबाइल को अनलॉक करके अनलॉक करेंगे तो वापस आपका मोबाइल की स्क्रीन वापस वैसी की वैसी हो जाएगी।
तो यहाँ पर आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं, लेफ्ट रोटेट राइट और लेफ्ट, और या फिर ऑटो रोटेट। अब मैंने यहाँ पर लेफ्ट कर लिया है, जब भी मैं यहाँ से उसको नीचे की तरफ स्वाइप करूँगा तो ऑटोमेटिक वो लेफ्ट रोटेट हो जाएगा। आप देख रहे हैं ये रोटेट हो गया है। तो ये अच्छा ऑप्शन दे दिया। अगर आप चाहते हैं कि कोई फटाफट आप कुछ देख रहे हैं और ऑटोमेटिक आपको रोटेट करना है अपने स्क्रीन को फास्टली, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको अपने मोबाइल को रोटेट करने की ज़रूरत नहीं रहेगी, आप सीधा अपने मोबाइल की स्क्रीन को रोटेट कर सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा जो नया फीचर लगा है मुझे, ये अच्छा फीचर यहाँ पर दे दिया गया है। उसके बाद दोस्तों मैं थर्ड बताने वाला हूँ जो कि है ऐड एक्सेप्टेशन का। वहाँ पर उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ जाना है एडवांस सेटिंग पे। एडवांस सेटिंग के बाद जाने के बाद आपको जाना है ऐप्स एक्सटेंशन, मतलब कि यहाँ पर अगर आपका वन हैंड का ऑपरेशन का जो गैजर है वहाँ यूज़ नहीं होगा, आपका नॉर्मल गैजर वहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। लाइक कुछ ऐप्स ऐसी होती है जहाँ पर आप One Hand Operation का गैजर यूज़ करने में प्रॉब्लम आती है, तो यहाँ पर उन ऐप को आप सेलेक्ट कर लीजिए और उस ऐप के अंदर आप अपना नॉर्मल जो कि पहला नेविगेशन गैजर होता है उसको यूज़ कर पाएंगे। लाइक मैंने यहाँ पर क्या करा, सिस्टम सेटिंग के अंदर मैंने यहाँ पर यूज़ कर लिया। अब देखेंगे मैंने सेटिंग के अंदर नॉर्मल गैजर को वहाँ पर सेलेक्ट कर लिया और जब भी अब मैं यहाँ सेटिंग में जाऊँगा और यहाँ से मैं किसी भी ऐप में जाके अगर बैक करता हूँ तो आप देखेंगे नॉर्मल गैजर यहाँ पर यूज़ हो रहा है, वहाँ पर One Hand Operation का गैजर यूज़ नहीं हो रहा, जिससे आप क्विकली वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आप वहाँ पर बहुत सारी ऐप्स को चूज़ कर सकते हैं, बट अब वहाँ पर एक नया चेंजेस ये है, पहले वहाँ पर क्या होता था, वहाँ पर सिस्टम की ऐप्स नहीं आती थी, अब वहाँ पर आपको सिस्टम ऐप्स भी वहाँ पर दिखने लगी। तो ये तीन नए अपडेट्स आए थे। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तीन नए फीचर यहाँ पर जुड़े गए थे जो कि मैंने आपको तीनों बता दिए। यही लेटेस्ट तीन नए चेंजेस आए थे। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो thank you. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो कुछ कमी है तो मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।